हीमाचल प्रदेश के जिला मंडी के उत्रशाल क्षेत्र में समुद्र तल से 9000 फुट उंची चोटी पर एक स्वच्छ नीली जील है जील के एक किनारे प्रस्थित है रिशी पराशर का तीमंजिला पैगोडा शेले में बना पुरातन मंदिर रिशी पराशर कौन थे हिमालिय धोर की इस कड़ी में हम आपको बताएंगे कि रिशी पराशर यहां कब आए और उन्होंने जील का निर्मान कैसे किया ये भी बताएंगे कि उनका मंदिर यहां किसने बनाया रिशी पराशर के बारे में बेदों में उलेक मिलता है कि ये शक्ति रिशी के पुत्र हैं महाभारत के रचैता बेद व्यास के पिता और शुक देव मुनी के दादा हैं इनके दादा ब्रह्मा जी के मानस पुत्र जिश्ट रिशी हैं कुलू मंडी के लोग इन्हें देव पराशर के नाम से पुकारते हैं जहां रिशी पराशर का मंदिर है और उनके द्वारा बनाई गई जील है प्राकृतिक संदरे से लबरेज ये जगह सौराधार के नाम से जाने जाती है बैसे तो यहां पहुँचने के लिए कई रास्ते हैं लेकिन प्रमुख मारग मंडी से 14 किलमीटर दूर है जो कटौला बागी होकर है दूर्सा मारग कुलू से नाव पनाव ज्वाला पूर होकर लगभग 45 किलमीटर है इन दोनों रास्तों से बहां से यहां पहुँच सकते हैं जील और मंदिर के चारों ओर लगभग 2 किलमीटर घेरे में परवत ऐसा घेराधारन किये हुए है जैसे कोई दिवार बांधी गई हूँ इसी परवत रुपी दिवार के मद्या क्टोरी नुमा नीचे एक सम्तल स्थान पर जील और जील के तड़ पर प्राशर रिशी का मंदिर है जील के बीच लगभग 200 मीटर घेरे का तैरता बुखंड एक सुंदर द्रिश्य प्रस्तूत करता है यह बुखंड कभी मंदिर के रिदेक्षन हिस्से में होता है और कभी उत्री भाग में इस जील का मुख्या कर्शन भी यही बुखंड है इसके घुमने का रहस्या अब तक कोई नहीं जान पाया यहां जील कैसे बनी इसके बारे में लोक्षुती है कि एक बार रिशी पर आशर शीमाले में घुमते हुए इस स्थान पर आए उन्हें ये स्थान पसंद आया अते बे यहीं रहने लगे लेकिन यहां पर पानी नहीं था तब रिशी ने इसी स्थान पर घुमी पर लोए किछड जिसे गुर्ज कहते हैं मारा उससे जल निकला जिससे ये जील बन गे जील बहुत गहरी है कहा जाता है कि एक वार मंडी के किसी शासिक ने जील की गहराई नापनी चाही इसके आसपास के घाउं से सेंक्णों रस्याई कठा की गई उन्हें अपस में बांधा गया रसी के अगले सीरे पर लोए का घर बांधा गया फिर उसे जील में डाला गया सब ये रस्याँ खत्म हो गई लेकिन घंड तले तक नहीं पहुंसके मजबूर होकर शासिको जील की गहराई नापने का विचार छोड़ना पड़ा ये मंदिर किस ने और कब बनाया हिस्ट्री ओफ पंजाब हिल स्टेट में इसका बरणान हुआ है कि इस मंदिर का निर्मा तेरविश्ट आपदी में ततकारिन मंडी राजा बान सेन ने करवाया था कहा जाता है कि मंडी के राजा बान सेन ने जब केल्टी और सागुर के राणा को हराकर उत्रशाल के खेतर पर अपना राज स्थापित किया तो उसने उसी खुशी में दिशी प्राश्र का मंदिर बनवाया था मंदिर देवदार के एक ही पेर से बनाया गया है इसे बनाने में 12 बर्स का समय लगा है इसी तरह का पैगोड़ा शैलि का मंदिर कुलू जिला के कमांद गाउं के संधान बनने भी है यहां इसे तपि पराश्र कहते हैं जबकि सौराधार में इसे तद्य अच् पर मास्क के सक्रांति को सौरन आउली मेला मनाया जाता है जिसमें आसपास के गावों के देपता भाग लेते हैं। बादो मास्क के शुकल पक्ष की रिशी पंचमी को रिशी के जनम दिन के रूप में पांजो उत्सब धुमदाम से मनाया जाता है। बैसाक में काशी मेला भी मनाया जाता है। इन सब मेलों में सबसे अधिक लोग सौरन आउली में आते हैं। प्रकृति की सुंदृता के साथ साथ ये स्थान अध्यात्म का भी पुन्या स्थाल है। अगले कड़ी में किसी और विशय को लेकर रुपस्थित होंगे। तब तक देखते रहिए हिमालिया ध्रोर्ट चैनल इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर रवश्या करें।